इस वीडियो में हम चौपर का यह जो रसी है वो धीला हो गया है यहाँ पर चौपर काम तो करता है मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखे है यह देखे चौपर बिल्कुल काम कर रहा है लेकिन रसी धीला हो गया है तो किस तरीके से आप अपने घर पे अपने चौपर की ज बहुत असान है उसके लिए यह वाला पार्ट है इसको खोलना पड़ेगा खोलने के लिए यहां पर आप टेश्टर वगेरे कर यूज़ कर सकते हैं यह जो खाचा दीख रहा है तोड़ा सा गड़ा देखें तीरों साइट पर आपर है यहां पर टेश्टर इस तरीके से लगा को लॉक से फ्री कर लेना है उसके बाद ये वाला पार्ट काफी असानी से खुल जाएगा देख सकते हैं यह अब कोई चीज ध्यान देना पड़ेगा कि जब खोलते समय यहां पर छोटे-छोटे-चोटे लॉक्स होते हैं वह किस तरीके से यहां पर लगा है और अगर निकल जाए तो उसको आप वापस उसी तरीके से लगा सकें तो यहां से मैं छोटे-छोटे लॉक्स को अलग कर प्रतम हूँ अगर आप चाहो तो इसकी डोरी को भी खोल सकते हो और इसको टाइट करना है तो काफी असान होते हैं देखें यहां से इस तरीके से खीचने के बाद आप इसमें कुछ सढ़ाई है यह देखे रसी थोड़ा सा छोटा हो रहा कोई दिक्कत ने इसको आप ऐसे घुमाएंगे तो अंदर की स्प्रिंग है वो थोड़ा सा घुमेगा और यहां पर जो रसी है वो टाइट हो जाएगा आप देख पा रहे हैं यहां पर यह जो रसी जो धीला था वो पूरा टाइट हो चुका है यह देखें यह वापस उस जगे पर जा रहा है देख पा रहे हैं और चाहें तो आप इसको और टाइट करना चाहें तो इसको एक बार और गुमा के देखते हैं यह तिसी तरीके से आप टाइट कर सकते हो कापी सिंपल है यह देखें वापस जाके सिदा फिक्स उस खाचे में ही बैठ रहा है यह देखें अब उसको लगाना भी कापी असान है जिस तरीके से आप इसके लॉक्स को खोले हैं पहले उसी तरीके से इसके लॉक्स को वापस लगा देनी है उसके बाद इसको इस तरीके से रखा यह जो size देख पा रहे हैं आप जो निशान है और इसके निशान दुनों को आपस में ऐसे मिला दें मिलाने के बाद इसकी जो locks देख पा रहे हैं और यहां पर इसके locks को makes करते वोए आपस लगाना है यह देखें यह बड़ी असानी इस तरीके से लग जाता है अब आप देखेंगे कि आपकी जो चौपड का रसी धीला हो गया था वो असानी से टाइट हो जाते हैं और यह बिल्कूल अपनी जगे पर जाकर फिक्स बैट रहा है काफी सिंपल बहुत ही असान होते हैं इसकी रस असकारी मिला हो तो वीडियो लाइक से चीज़ेगा फिर से लाएंगे नई वीडियो हम नई जानकारी लेगा है